देश में डिटेंशन सेंटर के मुद्दे को लेकर राजनीतिक दलों में तकरार तेज हो गई है। एक और पीएम मोदी के डिटेंशन सेंटर को लेकर कही गई बात का विरोध कर कांग्रेस चारों ओर से घिर गई है। मोदी के बयान को झूठ बताने वाले राहुल गांधी को अब bjp नेताओं की तीखी टिप्पणी का सामना करना पड़ रहा है। इसी बीच bjp के प्रवक्ता sambit पात्रा ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि किसी भी विषय पर राहुल गांधी को कोई ज्ञान नहीं है, लेकिन हर विषय पर उन्हें बोलना है। अब आइए सुनते हैं कि sambit पात्रा ने आगे और क्या-क्या कहा।
बंधुगण, आज राहुल गांधी जी ने कुछ ट्वीट किया है और जिस प्रकार का भाषा का प्रयोग किया है वो वाकई आपत्तिजनक है। राहुल गांधी जी ने कहा है कि RSS के प्रधानमंत्री भारत माता को झूठ बोलता है। मुझे लगता है राहुल गांधी जी से भद्रता की अपेक्षा करना, राहुल गांधी जी से अच्छाई की अपेक्षा करना, अच्छे भाषा की अपेक्षा करना, ये बहुत ज्यादा एक्सपेक्ट करना है, ये बहुत ज्यादा अपेक्षा करना है। जहां तक राहुल गांधी जी का सवाल है, शायद उनको पता नहीं है कि प्रधानमंत्री RSS के प्रधानमंत्री नहीं, भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। उनके भी प्रधानमंत्री हैं, हमारे भी प्रधानमंत्री हैं और पूरे भारत के प्रधानमंत्री हैं। और जहां तक सच और झूठ का सवाल है, यह अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर हम राहुल गांधी को झूठों का सरदार कहें। याद होगा आपको कि राफेल के मामले में किस प्रकार से जाके सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर राहुल गांधी जी ने क्षमा याचना की थी, माफी मांगी थी, क्योंकि उन्होंने झूठ फैलाया था, सुप्रीम कोर्ट को लेकर झूठ बोला था। प्रधानमंत्री के एक स्टेटमेंट को लेकर आज राहुल गांधी भ्रम फैला रहे हैं। वो कह रहे हैं प्रधानमंत्री ने झूठ कहा है। प्रधानमंत्री ने क्या कहा था? प्रधानमंत्री ने कहा था कि nrc के तहत भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने कोई भी ऐसा Detention Camp नहीं बनाया है जिसमें nrc के बाद किसी भी हिंदुस्तान के मुसलमान को रख दिया जाएगा या डिटेन किया जाएगा। ये सारी अफवाहें झूठी हैं, ऐसा कोई Detention Camp नहीं है। यह स्वयं प्रधानमंत्री जी ने कहा था। तो इसमें झूठ क्या है? राहुल गांधी और राहुल गांधी जी की पार्टी जिस प्रकार की बातें फैला रही थी कि हिंदुस्तान के मुसलमानों को लेकर Detention Camp में रखा जाएगा, हिंदुस्तान के मुसलमानों को देश से बाहर निकाल दिया जाएगा और nrc के बाद इस प्रकार के Detention Camp Bharatiya Janata party की सरकार बना रही है, ये पूरी तरह से झूठी थी और इस झूठ का पर्दाफाश दिल्ली में रामलीला के मैदान में प्रधानमंत्री जी ने किया था। आज राहुल गांधी पूरी तरह से एक्सपोज हुए हैं तो कहीं ना कहीं झूठ और फरेब का साथ ले रहे हैं। बंधुगण, आज हम इस मंच पे से डॉक्यूमेंट्स के माध्यम से राहुल गांधी और congress party के झूठ को एक्सपोज करेंगे। किसने Detention Camp बनाया और कब बनाया?
पहला डॉक्यूमेंट जो मैं आपको दिखाने वाला हूं, यह press information bureau, government of India, ministry of home affairs का प्रेस रिलीज है, पीआईबी का प्रेस रिलीज 13 दिसंबर 2011। 13 दिसंबर 2011 को सरकार किसकी थी, केंद्र में किसकी थी और आसाम में किसकी थी? राहुल गांधी जी, आपके माताश्री की अध्यक्षता में कांग्रेस की सरकार थी। मनमोहन जी केंद्र में प्रधानमंत्री थे और गोगोई साहब आसाम में मुख्यमंत्री थे। और यह प्रेस रिलीज क्या कहता है? 362 illegal migrants sent to detention camps in Assam. The government of Assam has set up 3 detention camps at Goalpara, Kokrajhar and Silchar to keep the declared foreigners or illegal migrants till deportation to their place of origin. A total of 362 declared foreigners or illegal migrants have been sent to these detention camps till November 2011. The number of foreigners, illegal migrants sent to detention camps are 221 persons in Goalpara, 79 in Kokrajhar and 62 in Silchar. Of this, 78 persons have been deported to their place of origin till November 2011. खुद राहुल गांधी जी की कांग्रेस सरकार ने यह माना है कि 3 Detention Camp हमने आसाम में खोला है। और कहां खोला है? गोलपारा में, कोकराझार और सिलचर में। और 362 लोग इन डिटेंशन सेंटर में डिटेन किए गए हैं राहुल गांधी जी के सरकार के द्वारा। इससे पहले कि वो डिपोर्ट किए जाएं, उससे पहले वो डिटेन किए गए हैं इन डिटेंशन सेंटर में। अब दूसरा कागज जो मैं आपको दिखाने वाला हूं वह है white paper on foreigners issue, October twentieth 2012। ये अक्टूबर 20 2012 को एक श्वेत पत्र जारी किया था, white paper on foreigners issue. और किसने जारी किया था? यह जारी किया था गवर्नमेंट ऑफ आसाम ने। आप सब ये पेपर देख सकते हैं, ये सब पेपर देख सकते हैं। 2012 में किसकी सरकार थी आसाम में? तरुण गोगोई जी की सरकार थी, ये कांग्रेस की सरकार थी। और इस व्हाइट पेपर में आप देखेंगे पेज नंबर 38, पेज नंबर 38 में 4.4 नंबर क्लॉज में मैंने उस कागज को बड़ा किया हुआ है, एक अलग कागज निकाला हुआ है, पढ़ने में इजी होगा। मैं उस 4.4 क्लॉज को पढ़ता हूं। क्लॉज का हेडिंग है detention centre. 4.4.1. In most cases, it was found that the illegal migrants detected as foreigners by the Foreigners Tribunal under the provision of Foreigners Act 1946 go untraced after they are so detected. कहा गया है कि जो फॉरेनर्स डिटेक्ट होते हैं फॉरेनर्स ट्राइबल द्वारा, वो अनट्रेस्ड चले जाते हैं, उनको पकड़ा नहीं जा पाता है।
This has created hurdles in deportation of the foreigners detected by the Foreigners Tribunal. To impose restriction in the movement of the detected foreigners and requiring them to reside in a particular place immediately after they are so detected and to ensure that such persons do not perform the act of vanishing, ऐसे लोग गायब न हो जाएं, it was decided to set up detention centers to keep such foreigners till they are deported to their country of origin. मतलब आसाम की सरकार ने डिसाइड किया। आगे लिखते हैं, the government of India has authorized the state government under the provisions of section 3(2)(e) of the Foreigners Act 1946 and para 11(2) of the Foreigners Order 1948 to set up detention centers. मतलब केंद्र की सरकार ने अधिकृत रूप से आसाम की राज्य सरकार को यह निरीक्षण, यह निर्देश दिया है कि आप डिटेंशन सेंटर सेटअप करिए। केंद्र की सरकार 2012 में किसकी थी? राहुल गांधी जी, आपकी मैथमेटिक्स कमजोर है, आप नहीं जान पाएंगे, मगर मैं फिर भी आपको बता देता हूं, 2012 में, क्योंकि आप तो 35 वाले हैं, 2500, वो 2000 नहीं है, 2500 प्लस 500 की गिनती भी आपको करने में मुश्किल होती है, इसलिए शायद आपको पता नहीं चलेगा 2012 में क्या बोल रहा हूं। 2012 में आपकी माताश्री एनडीए की चेयरपर्सन थी और मनमोहन जी देश के प्रधानमंत्री थे, उनके अंडर में यह रिपोर्ट प्रस्तुत किया गया था और आपकी सरकार ने आसाम की सरकार को यह निर्देश दिया था कि आप डिटेंशन सेंटर एस्टैब्लिश करें। The number of such foreigners kept in 3 detention centers that we have opened in Goalpara, Kokrajhar and Silchar are as follows. Goalpara 66, Kokrajhar 32, Silchar 20. The fingerprints and photographs are also being kept and the photographs of absconding foreigners are being published in newspapers. ये जो कागज मैंने पढ़ा वो इस, इस पुस्तिका से पढ़ा जो कांग्रेस की सरकार ने जारी की थी 2012 में। और Rahul Gandhi has the gumption, has the audacity of calling the present Prime Minister a liar. झूठों के सरदार, आपको फैक्ट्स पता नहीं है और यहां पर आप, आप आके अनर्गल बातें करते हैं।
आपको बता दें कि बीते दिन पीएम मोदी ने caa और nrc को लेकर कहा था कि पूरे देश में यह अफवाह फैलाई जा रही है कि मुस्लिमों को कुछ चिन्हित जगहों पर भेज दिया जाएगा। मोदी के इस भाषण के बाद राहुल गांधी ने विरोध जताया। राहुल ने कहा है कि मोदी डिटेंशन सेंटर को लेकर झूठ बोल रहे हैं, जिसके बाद अब bjp के तमाम नेता राहुल गांधी पर निशाना साध रहे हैं। टीम Khabar Update.